इस वीडियो में मैं आपको एक अनदर experiment का केवल फाइल प्रोवाइड करा रहा हूँ। अभी ये experiment का सेटअप मेरे पास नहीं है। जैसे ही इसका इंतज़ाम हो जाता है मैं उसका पूरा experiment का प्रोसेस करके आपको एक अलग से वीडियो में अपलोड कर दूंगा। फ़िलहाल अभी जिन बच्चों को केवल फाइल की ज़रूरत है वो केवल इस वीडियो से अपना काम चला लें, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो experiment का जो फाइल मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, यहाँ पे ये देख लीजिए, ये जूम करके भी मैं पूरा दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे जो experiment का ऑब्जेक्ट है to measure the internal resistance of a given microammeter, और इसके दो पार्ट हैं। बी पार्ट है to convert the given micro ammeter into a DC voltmeter for zero to two volt and zero to twenty volt range में आपको ये कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो अब इसमें जो है ये, अ, पहले फुल साइज ये देख लीजिए पूरा फाइल का पेज। अब यहाँ पे जूम करके मैं दिखा दे रहा हूँ, ये जो ऑपरेटर्स, जितना ऑपरेटर्स का ज़रूरत है उसको आप यहाँ पे लिख लीजिए। ये experiment का प्रिंसिपल है, आप बाकायदा इसको पढ़ लीजिएगा पॉज करके। मैं यहाँ पे डिटेल में पूरा प्रोसेस नहीं बताऊंगा क्योंकि बिना एक्सपेरिमेंटल सेटअप के मैं इसमें जो भी बताऊंगा आपको समझ में नहीं आएगा, वीडियो बेवजह लंबा हो जाएगा और आप समझ भी नहीं पाएंगे। तो इसमें केवल बस मैं आपको फाइल कंटेंट देना चाहता हूँ, बस जिन बच्चों को इसकी ज़रूरत है। फिर यहाँ रिजल्ट इस तरह से मेंशन कर देंगे। ये experiment जो बी वाला पार्ट है, जो सेकंड पार्ट है, उसका प्रिंसिपल है। इस प्रकार से आप इसको देख लीजिएगा। और यहाँ पे ये पहले डायग्राम देख लीजिए, अगले पेज पे जाने से पहले ये डायग्राम है पहला और ये दूसरे का डायग्राम है। आपको पता है इसमें, अ, इसका थ्योरी, हालांकि वो मैं बाद में ही बताऊंगा आपको, वाइवा और प्रैक्टिकल के, अ, जब वो वीडियो अलग से बनाऊंगा तो वहाँ बताऊंगा। अब इसका अगला पार्ट देख लीजिए। इसके बाद यहाँ पे ये देखिए ज़ीरो से टू वोल्ट रेंज के लिए ये कैलकुलेशंस है। फिर उसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए ये वेरिफिकेशन, then after यहाँ पे रिजल्ट मेंशन कर दीजिएगा आप लोग, ठीक है। अभी ये पहले पार्ट का ही चल रहा है, पहले का। यहाँ पे ये देख लीजिए ये डायग्राम, और यहाँ पे ये कैलकुलेशन वाला पार्ट है, आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा पॉज करके। यहाँ पे ये कैलकुलेशन का पार्ट है, ठीक है। अब इसके बाद मैं इसका अगला पेज पलटता हूँ तो देखिए ये अगले पेज पे ये दूसरा वाला पार्ट जो experiment था उसका ये डायग्राम है, और यहाँ पे क्या-क्या दूसरे वाले पार्ट के लिए ऑपरेटर्स की ज़रूरत पड़ने वाली है वो है। और फिर फाइनली यहाँ पे ये प्रिंसिपल है उसका मेंशन कर दीजिएगा, then verification. And अब इसका मैं लास्ट पेज पे आता हूँ इस experiment के, और यहाँ पे ये देख लीजिए जीरो से बीस मिली एम्पियर के रेंज के लिए ये कैलकुलेशन है। Then यहाँ पे वेरिफिकेशन हो गया, और ये इस प्रकार से यहाँ पे ये experiment पूरा हो गया, ठीक है। तो ये फाइल था। I hope, अ, जिनको ये फाइल की ज़रूरत होगी उनको ये वीडियो पसंद आया होगा। बाकी डिटेल्ड इसका एनालिसिस और एक्सपेरिमेंटल वीडियो के लिए थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। जैसे ही ऑपरेटर्स का इंतजाम आता है मैं उसको पूरा अपलोड कर दूंगा प्रोसेस सहित। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।